हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों को बता दूं, अभी थोड़े दिन पहले न्यूज़ थी, एज सच कोई न्यूज़ नहीं थी, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे थे कि अभी जो जिस तरह से JK BANK में Percentage Criteria के लिए बात हुई है, तो वो सब लोगों को पता था कि 60% पहले रखा गया था, उसके बाद चेंज करने की बात कही थी बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने, तो उसके लिए वो मिलने गए। लेकिन दो न्यूज़ को मिक्स करके दिखाया जा रहा है। वीडियो बनाने का मेन मकसद ये है क्योंकि जो आप लोग एक फ़ोटो देख रहे हैं वायरल हुई हुई, उसमें आप देख रहे हैं कि कुछ लोगों के नाम भी हैं और कुछ लोग वहाँ पे खड़े भी हैं, जिसमें लोगों ने कहा कि जो लोग Percentage Criteria की डिमांड लेके गए हैं वो जो JK BANK के चेयरमैन हैं उन्हीं के रिश्तेदार हैं या वही है जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये डेलीगेशन को। तो आपको मैं यहाँ पे थोड़ा सा ठीक करने के लिए वीडियो लेके आया हूँ। जो दो न्यूज़ को मिक्स कर दिया गया है उस पर मैं यहाँ पे बात करूँगा। तो चलिए, बात क्या है मैं आपको थोड़ी सी शॉर्ट में और डिटेल में बताने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप यहाँ ध्यान दें कि डेट क्या है। ये है मई 2020 27 तारीख। तो पीओ एस्पिरेंट्स गए थे कि 60% जो कैटेगराइज किया गया है कि आपके 60% मार्क्स चाहिए अगर आपको JK BANK का एग्ज़ाम देना है उसके लिए, तो उसके लिए बच्चे बात करने गए थे JK BANK के ऑफिशियल्स के साथ, जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उनके साथ, बैंक मैनेजमेंट के साथ, कि ये क्राइटेरिया को हटा दे, क्योंकि उन्होंने कहा कि बहुत सारे एग्ज़ाम्स ऐसे होते हैं जिसमें ये क्राइटेरिया नहीं होता है। और ये एग्ज़ाम, जैसे आप लोगों को पता है कि बहुत सारे लोग ऐसे थे, अगर हम बैंक पीओ की बात करें तो सिर्फ 30,000 एस्पिरेंट्स थे, और अगर हम बैंक क्लर्क की बात करें तो उसमें 1 लाख एस्पिरेंट था। तो आप देख सकते हैं कि 70% लोग तकरीबन ऐसे थे जिनके 60% मार्क्स नहीं थे। तो वो लोग गए, उनके स्किल्स बहुत ज़्यादा थे या नहीं थे वो बात हम बाद में करेंगे, पहले मैं आपको इस पर थोड़ा सा डिटेल बता दूं। तो ये आप देख सकते हैं कि उन्होंने कहा था कि जो नोटिफिकेशन आई थी 2018 में अक्टूबर में, तो उसके लिए बात करने गए थे कि 60% क्राइटेरिया को हटा दिया जाए। तो एस्पिरेंट्स ने ये बात रखी कि RBI guidelines, as per the RBI guidelines for the recruitment of these post, a recognised degree from university is required for such exams for the post of POs. They said since there is no such condition in uh, the JK Bank management should also follow the same rules norms for the forthcoming exams and recruitment process. तो उन्होंने अपनी तरफ से जो उनका पॉइंट था वो सही तरीके से रख दिया कि अगर JK BANK वापस से एग्ज़ाम करवाता है तो उसके लिए JK BANK को ये क्राइटेरिया हटा देना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर इन केस कोई ऐसी नोटिफिकेशन आती है जो री एग्ज़ाम की बात आ रही है बार बार, तो उस नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें JK BANK अपनी तरफ से क्लियर करके रखे, क्योंकि एक नोटिफिकेशन की वजह से ही बच्चों को बहुत कुछ देखना पड़ा है। तो ये थी एक डेलीगेशन की बात, पहली जो आप लोग हर जगह पे देख रहे हैं। अब बात करता हूँ मैं यहाँ पे दूसरी डेलीगेशन जो आप देख रहे हैं, जो ये फोटो आप हर जगह देख रहे हैं जो सर्कुलेट हो रही है, और ये हमारे यहाँ का लीडिंग न्यूज़पेपर है जिसने थोड़ी सी मिस्टेक नहीं कह सकता मैं, जिसने थोड़ी सी अपनी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे delegation of youth wing of Mohyal Sabha facilitating J and K bank C M D R K Chibber. तो यहाँ पे ये जो लोग थे जो जेके चिब्बर साहब को मिलने गए थे, ये एक अलग न्यूज़ है। नीचे जो चीज़ आ रही है आपको बता दूं, ये जो है ये अलग है, ये दोनों अलग हैं पूरे तरीके से। इन लोगों इन दोनों को एक साथ लिख दिया गया है। क्यों लिख दिया गया है मैं आपको ज़रा थोड़ा सा ध्यान से पढ़ के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे ये जो ये पैराग्राफ है इसमें लिखा हुआ है जो कहा गया था बच्चों के द्वारा, PO which appeared excels in the Excelsior two days ago. अब इसकी डेट है उनतीस मई और वो है सत्ताईस मई, जो लोग पहले मिल चुके हैं। तो वो उनके लिए बात की गई थी कि वो लोगों ने जो कहा है उस पर बात हो रही है और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि अगर नई नोटिफिकेशन आती है तो उस पर बैंक काम करेगा। ये एक अलग नोटिफिकेशन है और ये जो नाम आप लोग देख रहे थे यहाँ पे इन सब लोगों के, ये एक मोहयाल कम्युनिटी है यहाँ पे जे एंड के में, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। जो हमारे चेयरमैन है JK BANK के, वो भी उसी कम्युनिटी से हैं। तो ये बिल्कुल अलग अलग न्यूज़ है, इसीलिए आप लोग देख रहे हैं मैक्सिमम लोगों के नाम आपको दिख रहे होंगे। तो ये बात यहाँ पे थोड़ी सी चेंज है कि वो डेलीगेशन जो मिलने गया था 27 तारीख को या दो दिन पहले, वो कोई और लोग थे और ये जो लोगों की फ़ोटो वायरल हो रही है ये कोई और लोग हैं। तो इसमें आप कंफ्यूज ना करें, इनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं। तो आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि बच्चे कह रहे थे, वीडियो बनाने का मेन मकसद ये है कि बच्चे इस तरह से कह रहे थे कि जो लोग मिलने गए हैं वो JK BANK चेयरमैन के ही रिश्तेदार लगते हैं या उन्हीं से मिलते जुलते लोग लगते हैं और अपनी बात मनवाने के लिए गए हैं। तो हर बार ज़रूरी नहीं है कि हम JK BANK को आ, शक की निगाहों से ही देखें, कई बार आप लोग भी गलती कर सकते हैं दो न्यूज़ को मिक्स करने में। तो यही मेरा मकसद था वीडियो बनाने का। तो I hope आप लोगों को अब क्लियर हो गया होगा कि ये लोग कौन हैं जो उनतीस मई को मिलने गए थे और जो सत्ताईस तारीख को मिलने गए थे वो कौन है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ।